हलो दोस्तों आज हम बात करेंगे महिंद्वा की मुस्कुलर एसीजी स्कॉर्टियों एम हॉप की जो की लेटेस्ट वर्जन में आने वाली है बी एस सिक्स कॉम्प्लेंट इसके बारे में दोस्तों पिछले कुछ समय से काफी वीडियो आ रही है फोटोज आ रही है वायरल हो रही है कि यह जो आफ मैं आई और नई डिज़ाइन माय गी लिए इंटिक आए और पेल आइकाउन को भी दबा दीजिए जिससे आपको हमारे चैनल को लेटेस्ट वीडियो की इंफॉर्मिशन वक्ट पर मिलती रहेगी और हाँ दोस्तों इतनी मैनत करके ये वीडियो डॉक्डाउन के समय लाए हैं तो एक लाइक तो बनता ही है तो चलिए दोस्तों बिनादेरी करे हुए बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ दोस्तों आपको बता देते हैं कि अब आटो मार्केट में सिफ बिये 6 कामप्लेंट ही बेचे जाएंगे इसलिए महिंद्रा अपनी मस्कुलर स्कॉर्पियो एम हॉक बिये 6 कामप्लेंट को लाँच करने वाली है आपको बता दो दोस्तों तो मार्केट में आए स्कॉर्पियो को लगबग 20 साल होने वाले हैं और दोस्तों अभी तक स्कॉर्पियो हर रूम की पसंदीता और ट्रेस्टेट बनी हुई है तो इसकी रिसेलिंग वैल्यू भी अपने सेग्मेंट की गाड़ियों से कई जादा अच्छी है इसलिए यह गाड़ी अपने आप में काफी मायने रखती है काफी समय से बताया जा रहा था कि मार्केट महिंद्रा स्कॉर्पियो एक नए प्लैटफॉम पर एक नए डिजाइन के साथ एक नए इंकिरियर के साथ PS6 काम प्लैट में लाउंच होने वाली है दोस्तों पर यह बिल्कुल भी सच नहीं है और ना ही महिंद्रा ने कुछ ऐसा अनाउंच किया है दोस्तों काफी मेहनत करके और काफी खोजबिन करके मझे जो इंफॉमिशन मिली है कि अनुसार जो Scorpio PS6 काम प्लैट में लाउंच होने वाली है उसमें कुछ ज्यादा चिंज नहीं किये गए है लेकिन हाँ जाहिर सी बात है अगर PS6 है तो इंजन तो चेंज होगा ही सबसे पहले इंजन की बात करते हैं इसमें पहले 2.2 और 2.5 लीटर एम होग डीजल इंजन आता था जो की 120 बीएच्पी की पावर और 280 अनम टॉक जनवेट करता था पर अब दोस्तो जो बीएच्पी की पावर और 320 अनम टॉक जनरेट करेगा और हाँ दोस्तो यह 506 स्पीड मैनुवल ट्रांस्मिशन के साथ ही लॉंच होगा दोस्तो पर मुझे महिन दागी एक बात बिलकुल भी अच्छी नहीं लगी कि यहाँ उने आटोमेटिक ट्रांस्मिशन टॉप वेरियंट में देना ही चाहिए था दोस्तो आपकी क्या एक्सपेक्टेशन थी हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा तो दोस्तो यह तर रही इंजन की बात तो दोस्तो अब बात करते हैं वेरियंट की अभी तक दोस्तो इसमें S3, S5, S7, S9 और S11 यह 5 वेरियंट आते थे अब दोस्तो इसके S3 वेरियंट को जिसकंटिन्यू कर दिया गया है अब यह सिर्फ चार वेरियंट में ही उपलब्द रहेगी अब चलिए दोस्तो हम आते हैं में बात बे कि इसकी कीमत कितने से कहां तक रहेगी मगर इससे पहले मैं आपको इसकी पुरानी कीमत बता देता हूँ इसकी पुरानी कीमत 10.19 लैक से 16.83 लैक तक रहती थी मगर अब जो नया वेरियंट आने वाला है उसकी कीमत पुरानी गाड़ी के मुकाबले एक लाख रुपए तक महेंगी होगी अब दोस्तो इसके लुक और जिसाइन की बात करते हैं तो दोस्तो इसमें कोई खास बदलाव देखने को नहीं मिलेगा हाँ मगर छोटे मुटे बदलाव देखने को मिल सकते हैं यही बात इंटिरियर की दोस्तो इंटिरियर में भी बदलाव होने की कोई संभावना नहीं है जैसे ही दोस्तों यह गाड़ी लॉंच होगी इसकी वीडियो भी हम अपने चैनल पर बनाकर अपलोट कर देंगे इसलिए दोस्तों अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज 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 सब्सक्राइब बटन को दबा कर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए जिसे हमारी आने वाली वीडियो की जानकारी आपके पास समय समय पर पहुँचती रहे हाँ दोस्तो वीडियो को लाइक करना और शेयर करना बिलकुल भी नहीं भूलिएगा तो चलिए दोस्तो मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में